प्रथान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नित्रितुम में बदल रहा है हमारा भारत घरेल उत्पाद, निरियात, उत्पादन और रोजगार स्रिजन की प्रात्मिक्ता पर उन्होंने हमेशा जोर दिया है स्टार्ट अप इंडिया, स्किल डेवेलपमेंट, मेक इन इंडिया, आत्म निर्भर भारत, प्रोडक्शन लिंक्ट इंसेंटिव्स जैसी पहलों से नौकरियों और रोजगार में अभूत पूर्व वृद्धी हो रही है ऐसे ही अभियान रोजगार मेला से अगले एक साल में कुल दस लाख भरतियां करने का लक्श है देश में रोजगार और स्वरोजगार का जो अभियान चल रहा है आज उसमें एक और कड़ी जुड रही ये कड़ी है रोजगार मेले की आने वाले महिनों में इसी तरह लाखों युवाओं को भारत सरकार द्वारा समय समय पर न्यूक्ति पत्र स्वांपे जाएंगे अक्तूबर 2022 में देश भर में रोजगार मेलों का आयोजन किया गया जहां 75,000 से अधिक नव नियुक्तों को नियुक्ति पत्र स्वांपे गए I'm thankful to Government of India for giving me this opportunity and Indian Railway to serve the nation. Lastly, I'm grateful to Prime Minister of India for creating such a job opportunity for the youth of our nation. I got placed in Canra Bank as probationary officer and thanks to the central government and Sri Narendra Modi ji for fastening up all the process. So that I got the job so fast. Thank you. आज फिर से देश भर में रोजगार मेलों का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें 71,000 से अधिक नियुक्ति पत्र चैनित उम्मीदवारों को सौपे जा रहे हैं. आज के नवनियुक्तों में शामिल हैं अर्ध सैनिक बलों में पुलिस कॉंस्टिबल, शिक्षक, नर्स, फार्मसिस्ट, रेडियो ग्राफर और अनेकों विभागों में अनन्य पद्ध. मिशन कर्मयोगी इन्हें रोल बेस्ट लर्निंग के लिए आईगॉट प्लैटफॉर्म पर श्रेश्ठतम प्रशिक्षन भी उपलब्द करवाएगा. जब देश भर से युवा, महिलाएं, दिव्यांग जन, ग्रामीन और आकांग्शी जिलों के हमारे साथी सरकार में जुड़ेंगे, तो वे सभी इंडिया एट 2047 के सशक्त साजेदार बनेंगे. ये सभी अपनी कारे कुशलता से नागरिक सेवाओं को सुगम बनाएंगे और भारत के प्रतेक संकल्प को सिध्धी तक पहुचाने में एहम भूमिका भी निभाएंगे. ये नवनियुक्त कर्म योगियों की राष्ट्र को समर्पित सेवाखा प्रारंब है.